तो चलिए आज मैं आप लोग को बचे हुए आटा से बहुत ही टेस्टी pasta ki recipe बना के दिखाऊँगी फ्रेंड। मेरे इस तरीके से ना गेहूँ के आटे के बने हुए इस pasta ki recipe को एक बार आप बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बच्चे तो बच्चे, बड़े भी बहुत चाव से इसे खाना पसंद करेंगे और ये खाने में जितना टेस्टी लगता है ना, इसे बनाना उतना ही आसान है। तो आइए देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाते हैं। तो उसके लिए देख सकते हो यहाँ पर जो है ना सुबह का हमारा थोड़ा सा गुथा हुआ आटा रह गया है। इसी गुथे हुए आटे से हम आप लोग को नाश्ता को बना के दिखाएँगे। तो जब भी आपका आटा बच जाए इस तरह से आप इस नाश्ता को बना सकते हो, या फिर आप जो है ना आटा को गूँथ के भी इसे बना सकते हो। लेकिन हाँ, इस नाश्ता के लिए जब भी आप आटा को गूँथिएगा, आटा को थोड़ा सा सख्त रखिएगा। तो फ्रिज में हमने आटा को रख दिए थे तो आटा हमारा अच्छे से सख्त हो गया है। तो इस नाश्ता को बनाने के लिए सबसे पहले एक बड़ा सा पेड़ा बनाना होगा। इसके बाद इसे सूखे आटे से अच्छे से डस्ट करके इसका एक बड़ा सा रोटी बना लेंगे। तो ये देखिए हमारा एक रोटी बनके तैयार है। और देख सकते हो रोटी को हमने ना ही ज़्यादा पतला बेले है और ना ही ज़्यादा मोटा। जिस तरह हम लोग घर में नॉर्मल रोटी बनाते हैं उससे थोड़ा सा मोटा रखे हैं और पराठा से थोड़ा सा रखे हैं पतला। अब एक छोटा सा ले लेंगे सिरप का ढक्कन, जिसे हमने अच्छे से धो के साफ कर लिए हैं। और इस बड़े से रोटी से जो है ना हम ढेर सारे छोटे छोटे पूड़ी के जैसा रोटी काट लेंगे। तो बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी है फ्रेंड मेरे। इस तरीके से ना एक बार आप इस नाश्ता को बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो हम सभी को तो पता ही है कि बच्चों को जो है बाहर का अनहेल्दी खाना कितना ज़्यादा पसंद है, जैसे कि चाउमीन, pasta जो मैदा का बना हुआ होता है। तो इस तरह से ना आप घर पे गेहूँ के आटे से नाश्ता को बना के खिलाइएगा तो यकीन मानिए फ्रेंड कि बच्चों जो है ना बहुत चाव से इसे खाना पसंद करेंगे। तो देख सकते हो एक बड़ा सा रोटी से हमने कितना ज़्यादा छोटा-छोटा जो है पूड़ी के जैसा रोटी को काट लिए हैं। और ये जो बचा हुआ आटा है ना, इसे हम फिर से बेल के इसी तरह से छोटा-छोटा रोटी को काट लेंगे। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो ये देखिए थोड़ा सा गुथा हुआ आटा से हमने कितने सारे छोटे-छोटे रोटियां बना के तैयार कर लिए हैं। तो चलिए अब हम इसका डिज़ाइन बनाएँगे। तो डिज़ाइन बनाने के लिए एक छोटा सा कटोरी ले लिए, इसमें हमने थोड़ा सा नॉर्मल पानी ले लिए हैं। और ये देखिए फ्रेंड कितना प्यारा दिख रहा है। तो डिज़ाइन बनाने के लिए क्या करना है ना, थोड़ा सा उंगली में पानी लेंगे, ज़्यादा पानी नहीं लेना है फ्रेंड, थोड़ा सा लेंगे और रोटी के साइड में थोड़ा सा पानी को लगाएँगे और दोनों साइड में हम इस तरह से ले जाके चिपका देंगे। तो देख सकते हो एक प्यारा सा pasta का डिज़ाइन बन गया। ये देखिए, देख सकते हो देखने में कितना ज़्यादा खूबसूरत दिख रहा है। तो इसी तरह से जो है ना हम इन सारे रोटी से छोटा-छोटा pasta बना लेंगे। तो इसे बनाना इतना आसान है ना फ्रेंड कि इस तरह ना आप बच्चों को बना के दिखा दीजिएगा तो पाँच से छः साल का बच्चा भी इसे बहुत ही आसानी से बना लेगा। तो इसी तरह से हमने सारे pasta को बना के तैयार कर लिए हैं। अब एक कढ़ाई में हमने एक गिलास पानी डाल के पानी को अच्छे से गर्म कर लिए हैं। इसमें हम डालेंगे आधे छोटे चम्मच नमक और एक छोटे चम्मच रिफाइंड तेल। और तेल और नमक को पानी के साथ मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम पानी में बॉयल आने देंगे।
तो ये देखिए, पानी में उबाल आ गया तो अब हम इसमें सारे पास्ता को डाल देंगे और पास्ता को जो है ना चम्मच से हल्के हाथों से चलाते हुए पानी के साथ मिक्स कर लेंगे। इसके बाद पास्ता को हम हाई फ्लेम में तीन से चार मिनट तक बॉईल करेंगे ताकि ये अच्छे से फूल के डबल हो जाए और पास्ता जो है अंदर से कच्चा ना रहे। तो पानी में नमक और तेल डालने से क्या होता है ना फ्रेंड, नमक जो है अच्छे से पानी के साथ घुल जाता है तो पास्ता खाते समय बाद में फीका नहीं लगता है और तेल डालने से पास्ता आपस में चिपकता नहीं है। तो पास्ता को बॉईल किए हुए लगभग हमें चार मिनट हुआ है। देख सकते हो फ्रेंड आप लोग कि पहले से कितना ज़्यादा फूल के डबल हो गया है। तो अब हम इसे एक बड़ा सा इस तरह का छाननी लेंगे और उससे हम निकाल लेंगे ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा पानी है ना वो जैसे झड़ जाए। इसके बाद इसमें हम फिर से दो से तीन बूंद के करीब रिफाइंड तेल डाल के तेल को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए पास्ता में हमने तेल को अच्छे से मिक्स कर लिए है। तो अब हम इसका मसाला बनाने के लिए कढ़ाई में डालेंगे दो छोटे चम्मच रिफाइंड तेल और जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा इसमें हम थोड़ा सा बारीक कटे हुए प्याज डालेंगे। इसी के साथ इसमें हम अदरक और लहसुन डालेंगे। तो आधा इंच से भी थोड़ा सा कम अदरक को जो है ना हमने छोटे छोटे टुकड़ों में चॉप करके ले लिए है। आप चाहे तो ग्रेट करके भी डाल सकते हो। और चार से पाँच ले लिए है लहसुन के कलियाँ, उसे भी हमने छोटे टुकड़ों में काट लिए हैं और पाँच हरी मिर्च को भी हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काट के ले लिए हैं। तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो। अब हम प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे या फिर इसे हमें तब तक भूनना है जब तक इसका कच्चापन पूरी तरह से ख़त्म ना हो जाए। इसके बाद इसमें हम शिमला मिर्च डालेंगे। तो एक छोटे साइज़ की शिमला मिर्च को हमने बड़े बड़े टुकड़ों में काट के ले लिए हैं और एक ले लिए छोटे साइज़ के प्याज, इसको भी हम इस तरह से बड़े बड़े टुकड़ों में काट लिए हैं। अब हम शिमला मिर्च और इस प्याज को जो है ना फिर से दो से तीन मिनट तक तेल में चलाते हुए भून लेंगे। तो इसे हमें ज़्यादा सॉफ्ट करके नहीं भूनना है फ्रेंड, इसका जो क्रंचपन है ना हमें रहने ही देना है, तभी जो ये खाने में टेस्टी लगेगा। अब हम इसमें ना कुछ सॉस डालेंगे। तो सबसे पहले दो बड़े चम्मच इसमें हम टमाटर केचप डालेंगे। इसी के साथ इसमें हम एक छोटे चम्मच से भी थोड़ा सा कम डालेंगे ग्रीन चिली सॉस। तो इसे हम बच्चों के लिए बना रहे हैं फ्रेंड, इसीलिए इसमें जो है ना तीखा थोड़ा कम डाल रहे हैं। और एक छोटे चम्मच डालेंगे डार्क सोया सॉस। अगर आपके पास सोया सॉस है तो आप इसे डाल सकते हो, वरना आप इसे स्किप कर सकते हो। अब हम सॉस के साथ वेजिटेबल को चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। इसके बाद इसमें हम ग्रेवी के लिए थोड़ा सा डालेंगे पानी। तो जिस कटोरी में हमने टमाटर केचप लिए थे ना, उसी में हम थोड़ा सा पानी मिक्स करके डाल दिए हैं। अब हम ग्रेवी के साथ मसाले, मेरा मतलब है कि सॉस और वेजिटेबल को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जैसे ही ग्रेवी में उबाल आ जाए इसमें हम पास्ता को डाल देंगे। इसी के साथ ना इसमें हम थोड़ा सा कुटे हुए डालेंगे काली मिर्च। इसका फ्लेवर ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है फ्रेंड।
और थोड़ा सा डालेंगे नमक। तो नमक का क्वांटिटी थोड़ा सा कम ही रखे हैं क्योंकि पास्ता को बॉईल करते समय भी हम इसमें नमक डाले थे और सोया सॉस में पहले से ही नमक रहता है। अब हम सॉस के साथ अच्छे से पास्ता को मिक्स कर लेंगे। तो अगर आपको ग्रेवी पतला पसंद है फ्रेंड तो आप ग्रेवी को थोड़ा सा पतला रख सकते हो और अगर आपको गाढ़ा पसंद है तो आप इसे थोड़ा सा बॉईल करके गाढ़ा कर सकते हो। तो ये लीजिए, बहुत ही टेस्टी मज़ेदार से हमारे आटा के बने हुए पास्ता बनके तैयार है। तो ये टेस्टी हेल्दी आटा के बने हुए pasta ki recipe अगर आप लोग को अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और इसी तरह की टेस्टी टेस्टी रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल ज़रूर कर लीजिएगा ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो वीडियो के एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिलहाल के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।